देर रात क्लब में तीन युवकों को जबरन घुसने से रोका तो एक ने फायरिंग कर दी। इससे एक शख्स जख्मी हो गया। आनंद विहार स्थित क्रॉस रिवर मॉल में हुई वारदात के तीनों आरोपी फरार हो गए। पुलिस ने हत्या का प्रयास और आर्म्स एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है। पुलिस ने मौके से कारतूस का खाली खोल बरामद कर लिया। आसपास के सीसीटीवी कैमरों की फुटेज खंगाली जा रही है। आरोपी की धरपकड़ के लिए पुलिस की कई टीमें लगी हैं। जतिन सिंह उर्फ गोलू परिवार समेत मानसरोवर पार्क इलाके के न्यू मॉडर्न शाहदरा में रहता है। वो इवेंट मैनेजर का काम करते हैं। आनंद विहार स्थित क्रॉस रिवर मॉल के बी विंग्स क्लब में उनका साउंड सिस्टम लगा हुआ है। उन्होंने पुलिस को बताया कि अट्ठाईस उनतीस दिसंबर के दरमियान रात करीब साढ़े बारह बजे वो क्लब से सिस्टम चेक करने के बाद गेट के बाहर आ रहे थे। सीलमपुर निवासी सलमान, बिट्टू और फैज कुरैशी क्लब के भीतर आने के लिए बाउंसर से झगड़ा कर रहे थे। जबरन क्लब में घुसने पर उन्होंने तीनों को समझाने की कोशिश की, लेकिन वो गोली मारने की धमकी देते हुए भीतर जाने पर अड़े हुए थे। इस पर जतिन ने उन्हें दादागिरी नहीं दिखाने की चेतावनी दी और चले जाने को कह दिया। आरोप है कि फैज कुरैशी गोली मारने को कहने लगा और बिट्टू ने हामी भरते हुए निपटाने की बात कही। ये गोली उनकी कमर पर लगी। जख्मी हालात में जतिन को अस्पताल ले जाया गया। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.